प्रधान मंत्री नरिंडर्व मोदी जी के द्वारा तेरह बिंदूओं को ध्यान में रखकर गरीब मजदूर वर्क के लोगों को प्रावधान सुनिश्चित किया गया है जो ये एक सरान्हन ये कारे है लेकिन सरपंच सचिव के मन मानी के चलते गरीबी में जीवन यापन करने वाले मजदूर वर्क के लोगों को प्रावधान नहीं दिये जा रहे हैं बलकि अपने चहेतों को मकान उपलब्द कराए जा रहे हैं ऐसा ही कुछ मामला कटनी सी लेकि रिठी जनपत पंचायत क्षेत्र अंतरगत ग्राम पंचायत खम्रिया नंबर एक में देखने को मिला जहां 194 पीए मावास स्विक्रित किये गए हैं जिसमें तीन लोगों के आवास पूर्ण नहीं तथा पांच लोगों के सूची में नाम रूप लगाते हुएं बताया कि ग्राम में जिन जिन लोगों के सूची में नाम आये थे उन सभी लोगों से 5,000 से 10,000 स्लाश रुपए के बीच ग्राम पंचायत के चपरासी बसंता 12 रुपए की मांग की गई थी हम लोगों रुपए नहीं दिये इसलिए हमारा प्यमावा की सूची में नाम आने के बाद भी हमें आवाज उपलब नहीं कराया गया जबकि सरपंच कि सोबाई के पती मुन्निलाल तथा ससुर सिपाही लाल का आवाज बन चुका है वही कलुबाई और राकेश यादव ने बताया कि हम लोगों से 5,000 रुपए बसंता ने आवाज आ पर आवास नहीं आया कुद्री निवासी सटाई राम से भी खस्त के दौरान ही हमसे 5,000 लिए गए थे तब कहीं जाकर वो अपना मकान बना पाया है इस संबंध में जब सचिव आशोग पतेल से बात की गई तो उन्होंने इस सवाल का कोई जवाब देना उचित नहीं समझ रिठी संबाद दाता हरी शंकर बैन की रिपोर्ट पसंता कौन है ये चपरा सीरा हो जब तो किसके कहने में उसमें पासब से लिया है आवा सोक हो हूग है कै मंगा खेला वेता कौन असूख ये जोनु बनो है से कट दी तो पैसे देने के बाद आपका मकान नहीं आए हाँ इस तोरतां ग्यरगवाओ है मकान मुरे धन लोक है नगया जा धन लोक है न ये तोरे घर मुरे घर में खोर्वांद光 तोरे घ़र में धूर बाद है कि यह नाम है आपका तरश्रति पाल सरपंच कौन है सरपंच किस्व बाई सचीव असो किया दो आपसे सचीव ने कहा था कि सरपंच ने कहा था कि मकान आगया है सरपंच सचीव दोनों बोल रहे था किया रहा थे अपका मकान आ गया है कितने वर्ष पूर्व कहा था पहले कहा था चौथी साल चल रही है और मकान आने के बाद भी नहीं बन पाया अब सरपंच से बात करी सचीव तो क्या कहते हैं बोल रहे हैं आज आएंगे इस महीने में जाएंगे अगले महीने में आजाएंगे, सवार नहीं आए तो सवार आ जाएंगे, जे बोल रहे हैं। क्या नाम है आपका? सरश्चतिपाल आपका? रंगोट की जाएंग हमारा मकान प्रिधर मंत्री अबास योजना में आया रहा और सरश्च और सचेव ने मिलके इसको कहीं से अपात्र करवा दिया है। हम दोचार मरत्वेन के पास गए तो बोल रहे थे कि आपका मकान आया है पास हो जाएगा रीठी चले जाओ फिर बोले कटनी चले जाओ दोचार मरतवा क्लेक्टियट गए हम लोग वहां से भी कुछ नहीं हुआ हमारा एक दिल में जल्पोद गए फिर वहां से भी कुछ नहीं हुआ और हमारे हाँ किस्टोवाई का भी मकान आया सरपंच का और उसके सब्सरू का भी आ गया और हम पैसा नहीं हमारे पास तो हम गुद्रा नहीं हुआता है कोई बहुत पास光 पास जाए भी मोला नहीं रहा कि आया यह चया और हम चemarants दिदे आखिए इस हमारे पास ब्रॉब 2 में है कोई बता तो यहीं के वासी के मतब है कुछ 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 कुद्री के अभी आपने सरपन से बात कर दिया अपनी विशे में जी सर क्या क्याता है वो बोलता है कि वो आए शायक सचुब जाने उसी ने कैंसल करवा दिया है क्या ना में आपका सिर्परसाद या दू कहां करने बादे हुआ है कर दो कब कब बन गया है तो कुछ पैसा से दिए थे कितना लिया था पांचा ख़ड़ा किस्ना लिया था यही लिया था यही लिया था कर दो कौन है को ने कमर्या कों है कि अधिया था आप टे पैसा कि जिया उसको निकल बादेंगे खर्चा देओ टो राजाग पैसा निकल बा देगी लिए था यह लिए पैसा अपने फाट्टा तो नहीं दिये था इसे तो आपके संग्यान में बात नहीं आता है तो आपके संग्यान में बात यह आई थी कि वहाँ पे सरपंच ने अपने पती और ससुर को अबंडित करवाया है माकान। खमरीया नमर एक ग्रम बंचार देखिए क्या होता है अधी ब्यक्ति अलग अलग है वो अलग रहते हैं पत्री अलग है तो हम उसको लाग दे सकते हैं क्या आपने वहाँ जाक ने इसक निर्चान किया भी करारीं यह नए हमारी मन्रे करते हैं सुपरवाइजर करते हैं बो पाथता शुती बनाते है किया सुपरवाइजर ने आपको जनकारी जीस पर सकी सर्पंचों को दिया जा रहा है माननी जिला पंचायत मादय के माध्यम से भी जब सर्पंचों ने नहीं बनाया तो दारा चालिश जारा वान नभी हम लोगों ने शुरू किया और उनने अपना गर बनवाया को फरवारा लेकिन जब वहां पर महिला सर्पंच ही अपने पती और सजोर को बंडित करा रही है तो सर्पंच को जाच की तो वह से कुई सवाली पैदा होता है यदि वो पात्रता परिक्षर रखता है तो उसको मेलेगा उसमें कोई डाउट नहीं है तो अपने कोई जानकारी नहीं है जाच हमारा संबंद सुपर्वाइजर करता है हम इस संबंद में किसी प्रकार का कोई ऐसा नहीं लगा है कि नहीं इनको दिया गया है क्या है कौन सुपर्वाइजर पूर में नारायन पटेल थे अभी आर्पी खारे तो क्या उन्हों ने आपको इस विसे में चानकरी दी कि कि आपके संग्यान में बात नहीं है कि वहां पर इस तरी किसा रूपर चल रहा है किसी प्रकार का कोई आरोप की हमको किसी प्रकार को जानतारी नहीं